एक ऐसा सच, एक ऐसा पल, एक ऐसा दिन जिससे हम सब डरते हैं। हम सब उस पल से, उस सच से, उस दिन से भाग जाना चाहते हैं, लेकिन वो सच, वो पल, वो दिन हमारे सामने आकर खड़ा हो जाए तो क्या किया जाए? समय से कोई कभी नहीं भाग सकता ना, वो तो हमारे साथ चलता ही रहता है और इसी का नाम तो ज़िंदगी है। लेकिन इस सच पर, इस पल पर, इस दिन पर अगर हद से ज़्यादा नेगेटिविटी होने लगे तो क्या किया जाए? एक बहुत बड़ी अपील की गई है परिवार की तरफ से, दोस्तों की तरफ से। क्या कुछ है ख़ास बताएंगे हम आपको अपनी इस video में पूरी बात, तो आप video को एंड तक ज़रूर देखिए। लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल को ज़रूर subscribe कीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए। और अगर आप चाहें तो मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। वक्त हर दर्द की दवा होता है, वक्त के साथ दर्द कम हो जाता है, ज़ख्म भर जाता है। कितना झूठ है ना ये, क्योंकि कुछ ज़ख्म, कुछ दर्द ऐसे होते हैं जो कभी कम नहीं होते, जिसकी टीस हमेशा हमारे दिल में रहती है, वो हमेशा हमारे साथ होते हैं। एक ऐसा ही दर्द है Sidharth का इस दुनिया से चले जाना, इस अचानक से इतना दर्द हम सबको मिल जाना। हम सबकी दुआओं में क्या कमी रह गई थी कि इतना दर्द हमें मिला, कोई दुआ काम ना आ सकी। क्यों हुआ ऐसा? खैर, इस बात का और इस सवाल का जवाब तो हमें कभी नहीं मिल सकता, लेकिन इस दर्द को बढ़ाना ये भी तो ठीक नहीं है ना। परिवार के लिए, शहनाज के लिए, करीबियों के लिए मुश्किलें खड़ी करना ये कहाँ तक ठीक है? आप जानते हैं ना, कल सेकेंड सितंबर है, जिसे हम कभी याद नहीं करना चाहते, जिसे हम कभी देखना नहीं चाहते, लेकिन वो पल तो आएगा ना, हम उससे भाग नहीं सकते। और बस Sidharth के नाम पर इतनी ज़्यादा कुछ लोग नेगेटिविटी करने लग पड़ते हैं कि वो चीज़ें हद से ज़्यादा बढ़ जाती हैं। परिवार के लिए, सभी के लिए वो दुख का कारण बन जाती है। तो इसी के लिए एक अपील की गई है परिवार की तरफ से, हम कह सकते हैं परिवार की तरह दोस्त जो रहे कैनफर्न्स की तरफ से हम कह सकते हैं। कैनफर्न्स ने एक ट्वीट किया है, वो अक्सर ही इशारों इशारों में बहुत कुछ कह जाते हैं और यहाँ पर उनका ट्वीट आ चुका है और वो कहते हैं कि हेलो सितंबर, जिस तरह से मैं पहले आपको देखता था अब नहीं देखता हूँ, मेरा आपको देखने का नज़रिया बिल्कुल बदल चुका है और ऐसे में बस मैं यही दुआ करता हूँ कि मेरे लिए तो नहीं हुआ, लेकिन बाकी लोगों के लिए ये महीना खुशी भरा साबित हो या बहुत सारी खुशियाँ लेकर आए। और ऐसे में सिर्फ और सिर्फ प्रेयर्स और पीस की कामना मैं करता हूँ। तो जो बीते कई दिनों से नेगेटिविटी हो रही है ना, उस पर ही हम family और कैन की तरफ से, फ्रेंड्स की तरफ से इसे एक अपील कह सकते हैं, fans से रिक्वेस्ट कह सकते हैं। प्रेयर्स कीजिए और शांति बनाए रखिए प्लीज़, क्योंकि नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा हो रही है। कुछ लोग footage के नाम से नेगेटिविटी कर रहे हैं, कुछ लोग शहनाज को टारगेट कर रहे हैं, कुछ लोग ना जाने क्या क्या कर रहे हैं और family को भी नहीं छोड़ रहे हैं। और कैनफर्न्स family की तरह है, शहनाज के लिए भी, Sidharth के लिए भी, बहुत टाइम से ये लोग साथ में हैं, जो दर्द कैन को है शायद हम लोग वो फील भी नहीं कर सकते, जो परिवार को दर्द है, शहनाज को दर्द है, उस तक शायद हम पहुंच भी नहीं सकते, उस बारे में बात भी नहीं कर सकते। तो प्लीज़ नेगेटिविटी ना की जाए, सिर्फ प्रेयर्स की जाएं और पीस अपने दिल में लाया जाए, स्ट्रेंथ लाई जाए पूरे परिवार के लिए।